नमस्कार दोस्तों, मैं काफ़ी लेट हो गया हूँ भाई अभी आने में, और मैं छोटा सा वीडियो आपके लिए चार्ट पे ही मोबाइल पे बना देता हूँ, क्योंकि भाई हिम्मत नहीं है कि मैं <clears throat> लैपटॉप खोलूँ, ठीक है। तो ये देखिए, ये 200 ई एम ए की लाइन है जो नीचे की तरफ है, येलो कलर वाली, तो ये टच हो जानी चाहिए भाई, ठीक है। अगर नहीं टच हुई, ऊपर गया, then it will be again ठोको, ठीक है। 798 पे है, यहाँ से 20 पॉइंट नीचे है, बीस से पच-, बीस पच्चीस पॉइंट नीचे है। ये है एक प्रॉपर ब्रेकडाउन है इस लेवल के नीचे, 1600 880 स्पेशल इसके नीचे क्लोजिंग होना बिल्कुल ब्रेकडाउन है। एंड नेगेटिव साइन क्या हुआ है कि 10 ई एम ए ने 100 ई एम ए के नीचे की तरफ आ गया है। बहुत ही, अ, चार्ट NIFTY का, NIFTY का स्पेशली बहुत ख़राब हो गया चार्ट, ये याद रखिएगा। कोई भी बाइंग इनिशिएट ना करें टिल द टाइम सिक्सटीन नाइन या क्या कहते हैं, सॉरी 17,040 नहीं होल्ड होता, याद रखिएगा 17,040 नहीं होल्ड होता, और उसके ऊपर 17,080, ये दोनों लेवल, ये जो 40 पॉइंट का जो जोन है बेसिकली, ये जो 40 पॉइंट का जोन है, ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंस के रूप में काम करने वाला है। याद कर लीजिए इसको, 17,040 से लेके 17,080, जहाँ पे आज रेजिस्टेंस खा रहा था, यहाँ पे ये, अ, मुश्किल रहेगी इसको, ठीक है। That will be level for sell again. मैं बताऊंगा आपको, फोर्स देखना पड़ेगा एक बार कि कितना है कितना नहीं है। अगर नहीं होगा तो वहाँ पे अगेन सेल है, बिंदास सेल है। BANKNIFTY इसकी तो आज ऐसी हुई है भैया, राम नाम सत्य, बहुत नीचे आके क्लोज किया, क्लोजिंग बिल्कुल अच्छी नहीं है। एंड 37,300 से लेके 37,500 इसके लिए आगे आने वाले टाइम में रेजिस्टेंस का काम करेगा, वहाँ पे इसको अगेन सेल करना है, ठीक है। और बाकी तो कुछ नहीं है अभी फ़िलहाल, बाई का तो ना सोचें, it will be sell on rise only till the time कोई एक घंटे, एक, एक घंटा 37,350 के ऊपर ना होल्ड करे, मिनिमम 1 आवर, ठीक है। तब तक बाई का तो बिल्कुल नहीं सोचना है BANKNIFTY में भी। चलिए दोस्तों इतना ही है, और बाकी तो, हम्म, चार्ट पैटर्न तो ख़राब हो चुके हैं। निफ-, BANKNIFTY स्टिल अभी बाकी है, बाकी NIFTY का तो अच्छे से बैंड बजा है, ठीक है। And closing is also not very good. बस ये ध्यान रखिएगा 200 ई एम ए है यहाँ पे, तो यहाँ से एक जंप ज़रूर आएगा, ठीक है, यहाँ से एक जंप ज़रूर आएगा, तो उस समय सेल में ना रहे, उस समय सेल में ना रहे, याद रखिएगा, ठीक है। एट, एट एट्टी के ऊपर चल पड़ता है, सेल में ना रहे, और बाई करने की ज़रूरत है नहीं, ऊपर से सेल मारेंगे, वो मैं आपको बता दूंगा कल सुबह चाय की चर्चा पे, जहाँ पे भी कुछ हो रहा होगा। वर्ल्ड मार्केट देखते हैं एक बार क्या चल रहा है भैया। अच्छा, 16,954 यूएस टेक थोड़ा बुलिश है, निक्की कुछ नहीं है, तो कुछ ऐसा खास कुछ है नहीं। कल सुबह ही देखते हैं दोस्तों फिर क्या रहेगा, चाय की चर्चा में बातचीत करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसी को अपलोड करता हूँ, कहीं से कुछ खास ऐसी कोई ना तेज़ी हो रही है ना मंदी हो रही है। चलिए थैंक यू. यूएस फ्यूचर ने लो कितना मारा है आज, थ्री फोर्टी फोर, थ्री फोर्टी। अच्छा भैया वहाँ से तो 300 पॉइंट ऊपर खींच दिया गया है। अच्छा देखिएगा, पर इसका तो क्लियर पता एक बजे के बाद ही पता लगता है तेज़ी में है कि मंदी में। थर्टी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड इसका रेजिस्टेंस का जोन रहेगा अभी यूएस फ्यूचर का। चलिए थैंक यू.